हेलो एव्रिवान वेलकम टू माई चैनल एडूडियो मैं मुहमसाथ पिर एक नहीं वीडियो के साथ आपके सामने हूँ और यह वीडियो टीच्मेंट से रिलेटेड है और बहुत ही जबरदस अपडेट इन्होंने दिया है टीच्मेंट बादोंने देखिए सबसे पहले मैं उसको अपग्रेट कर रहे हैं और बहुती बहतरी तरीके से उसको जो है आगे लेके चल रहे हैं और मैं तो बहुत खुश हूँ और उसमें बहुत ही जबरदस फीचर्स इंटोडियूस करते जा रहे हैं तो जो भी लेटेस अपडेट होगा ना कि इस सौफ़ेर से रिलेटेड आगे मेरी वीडियो आपको देखनी है और जैसे जैसे नहीं वीडियो एडुकेशन से रिलेटेड जिस फील्ड से भी होगी I cover on wide range of topics वो सब आपको मिलेंगी तो इसलिए जल्दी से आपको मिलें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो को लाइक केजे शेय केजे और जो भी आपके माइन में है उसको comment box में लिखिए कि इस topic में मुझे एक वीडियो चाहिए तो मैं जरूर कोशिश करू होगा उसको बनाने की जल्दी से जल्दी तो जल्दी जाके सब्सक्राइब कीजे लाइक केजे और शेय केजे चलिए वीडियो अब शुरू करते हैं देखिए टीच्मेंट रेगुलरी जैसे मैंने बोला कि अपने आपको रेगुलरी अपग्रेट कर रहा है ने ने फीचर इंटिड्यूस कर रहा है जो एक टीचर के रिक्वाइमेंट है वो उसको पूरा कर रहा है ठीक है चाहे वो मोबाइल वर्जिन हो चाहे वो डेक्स्टॉप या जो लैप्टॉप वर्जिन हो ठीक है तो इस बार जो उन्होंने अपडेट किया है देखिए सबसे पहले हम बा पर इडिट कर सकते हैं आपको यहां पर जाना होगा जैसे कि आप देख रहे होंगे कि जहां पर लोगो दिख रहा है जैसे मेरी यहां पर फोटो नेम दिख रहा है यहां पर ठीक है तो देखिए पहले प्रोफाइल सेक्शन नहीं होता था प्रोफाइल आप यहां से एडि file को बहुत ही attractive बनाए तो एक attractive सा cover photo आप लगाए ठीक है उसके बाद देखें यहां से जाके आप अपनी photo को change कर सकते हैं यहां पे आप जाके अपने mobile अपने जो subjects आप देखते हैं वो जाके edit कर सकते हैं यहां पे edit का option दिया हुआ है see this आप अपने experience कहां आप रहते हैं about you about the subject about your YouTube channel Facebook अब आप चेंज यहां से कर सकते हैं पहले हम वेब version से नहीं कर पाते थे दूसरा यहां पर इन्होंने दिया हुआ है edit section यहां पर आप अपने institute का logo change कर सकते हैं institute का name description अपना address यहां पर डाल सकते हैं ठीक है उसके बाद जैसे चैनल से तो जैसे webstore है तो देखिए webstore पर जाते हैं आप mobile version से जाते थे तो यह webstore कैसा दिखेगा when anyone will click on it ठीक है कोई student आपके जैसे website जो यह teachment प्रोवाइट करता है उस पर जिब क्लिक करेगा तो कैसे यह यहां पर शोगा ऐसे यहां पर आप देख सकते हो ठीक है कि आपका photo है ठीक है आपके demo videos है ठीक है जो compliments जैसे compliments यहां पर मुझे मेरे student ने दिया है very much new to teachment but I'm loving it ठीक है तो अब देखें जैसे super supportive doubt destroy motivation बहुत सारे means आपको यह batches students provide करेंगे if you are taking wonderful classes for them और इसके अलावा भी batches है जैसे इन बच्चों ने मुझे reward किया हुआ thank you to my students ठीक है और यहां पर classrooms है आप जाके यहां classrooms देख सकते हैं कौन-कौन से classroom means if you are a teacher user so you know that you know about it तो यह एक update यूट्यूब वीडियो अब इस्टिट्यूट यह सारी चीज़े यहां पर आप देख सकते हैं means that will be a very awesome thing अब अब देखें यहां पर creative educator doubt destroy excellent communications subject genius motivational guru super friendly जब आप continuous life classes लेंगे तो फिर treatment जो है आपके student side पर याने जो आपके students होंगो उनको यह भेजेगा और students आपको batches allot करेंगे आपके classes के ऊपर ठीक है तो यह एक बहुत ही important update है कि आप अपने profile को जैसे मैंने सारे steps complete कि हुए तो I've got the five step जैसे यहां पर लिखा हुआ देखे you're all set teachers with all star profiles get more student inquiries okay because this is a complete thing तो एक update इन्होंने जो दिया है this is this कि आप यहां पर web version से अपने profile को क्या कर सकते हैं edit कर सकते हैं second update जो है अब आप यहां web version से direct chat कर सकते हैं पहले आप से mobile version से कर पाते थे लेकिन आप web version से भी student से chat कर सकते हैं और इस chat में दो sitting है एक तो classroom chat को आप disable कर देंगे तो student को वो classroom chat दिखाई नहीं देगी दूसरा अगर आप enable teacher only करेंगे तो सिर्फ आप send कर सकते हो होते हैं कि जब आप chat करना शुरू करते हो तो पहले यह option नहीं था लेकिन आप इन्होंने डाल दिया है after certain suggestion and I am very thankful to them क्योंकि जायर से बात है जब एक chat में option नहीं है तो हर student कोई भी message करेगा तो सब को message जाता है सब disturb होते हैं तो आप enable teacher only कर दिये जो आप send करना चाहते हैं जैसे आप देख सकते हैं जैसे मुझे कुछ notification जैसे मैंने यह monthly report में भेजता हो तो वो PDF आप send कर सकते हो यहां से जो आप mobile version से किया करते थे आप PDF send कर सकते हैं आप photos send कर सकते हैं you can do the same from here also यहां से भी आप उसको send कर सकते है फोटो वीडियोज फोटो यह फिर आपका जो है PDF है और ठीक है यह देखे यहां पर है अब आप say this जैसे मैं send करता हूं कुछ message send करना होता है whatever ठीक है उसके बाद एक और इन्होंने जो update दिया है वो भी बहुत important है तो एक हमने update discuss किया है about the profile section दूसरा है chat section ठीक है तीसरा है student section में देखे पहले यह search का option ही आता है लेकिन अब आप उनको student name या number से search if you have many students क्योंकि यह unlimited students को allow करते हैं आपके एक batch में आराम से जोड़ सकते हैं आपको Google meet and all अगर आपके अनमा office students आता है तो हमको payment करना होता है means यहां पर यह तनी अच्छी चीज है कि आप unlimited students जोड़िए free of cost यहां यह free of cost आप जोड़ते हैं यह app भी free और students जोड़ रहे हैं उनके numbers से इनको कोई ना देना नहीं है the class will conduct will be conducted very smoothly तो आप यहां से search कर सकते हैं उनके name से या फिर उनके phone number से तो यह 3 important updates इनोंने दिये हैं जो इससे पहले web version में नहीं हुआ करते थे ठीक है and the same you will get mean in the mobile version जो की पहले से उसमें होता चला आ रहा था तो यह important update मुझे देना था teachments related तो यह video कैसे लगी अगर अच्छे लगी हो तो like ज़रूर कीजेगा सब को share कीजिए ताकि सारे educator teachers को पता चले तेक है और मिलते हैं next video में very soon stay home stay safe goodbye